गटिया विगत कुछ समय पूर्ब मोवन बढ़ो दिया मैं फस्टा चार के आरोप लगने के बाद गटिया जनपत सीएओ के पत परा सीन हुई विश्नुकांत गुपता का पारा आज भी सात्वे आस्मान पर दिखा। पंचायत के रोजगार सहायक को निर्देश दिये इस पर उसके द्वारा किसी अन्नी के पक्के मकान के सामने खड़े होकर फोटो खिचबा कर फेज दिया गया इस पर शिकायत करता ने सीएओ से संबंद में पूछा तो उसे डराया धमकाया गया। इस घटना की जानकारी लगने पर एक पत्रकार दल सीएओ से चर्चा करने पहुँचे तो उनके दोरा हित्गराही का पक्का मकान होने से अपात्र गोशित होने की बात कहते हुए रोजगार सहायक दोरा बेजा गया फोटो दिखाया गया। जब पत्रकारों ने शिकायत करता से पक्के मकान वाली बात कही तो उसने मौके पर जाकर अपना कच्छा मकान दिखाया और बोला की वह पिछले पांच वर्षों से अलग रहता है और उसका मकान मिट्टी का बना हुआ है। उसने प्रिदानमंद्री की आवाज के लिए आवेदन किया था मगर रोजगार सहयक ने किसी अन्य व्यक्ती के मकान पर फोटो सीईयो के पास भेजा इस पर पत्रकार उन से इस सम्मन में बाचीत के लिए पहुँचे और उक्त विशय में समाचार के लिए उनके वर्षन मा उसने से इंकार कर दिया वर्षवकारियों को चाहिए कि सीईयो मैडम की कार्यप्रणाली और उनके वहवार को लेकर उचित कारवाई कर उन्हें पत्थ की गरिमा और जवाबदारी का एक सास दिलाकर, उनका दिमागी दिवालिया पंदूर कर उन्हें समाचार का क्या उचि अच्छा आप से मंतरी है साइट सची उने किसे ने रुपेंट की भी डिमांड किया है किसे बिना लेने देने तो उससे तो कुछ भी नहीं होता है अलागे उन्हें बता है नहीं कि जो कि उनने ये बोला है वहां पर पीशियो सर और यह सब थे यूंकि हुने कुछ बोला भी दूनों शुक्त नग्हें थे अपको ऑफिस में बुलाए था क्या कहा। वहां बाध्र नैट बीजान चाहरे करना अच्छा नहीं है। आपके अधिवकरेंण आपकी कर्मचारें पर मांगे थे अच्छा तो आपने ये नी बुलां कि मैं पाथ रूम को आ पता बनें जो हमारा काम निवा तो सिकायत करने परती है कर्मेचारी यह निक करेगा काम समय से तो अधिकारियों पर अगर बहस्त अधिकारियों पर कर वह नहीं तो आप क्या करें आगे आगे अधिकारियों को श्कायत करने तो